हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हमारी हरियाणा के सामान्य ज्ञान की सीरीज चल रही थी और काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो भी हमने अपडेट कर दी है, प्लेलिस्ट में मौजूद है, वहां से भी आप वो पार्ट देख सकते हो। तो आज दोस्तों काफ़ी अनटच टाइप के क्वेश्चन जो है वो हम लेके आए हैं, तो वीडियो को अभी से लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है, मुगल काल वाणिज्य का मुख्य केंद्र था। आप भी दोस्तों पार्टिसिपेट करें इस टाइप के हार्ड लेवल के क्वेश्चन के अंदर आप कितने क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो दोस्तों पार्टिसिपेट करके आप कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर जरूर बताएं ताकि आपकी तैयारी का लेवल कितना है वो पता चल सके। ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा दोस्तों। मुगल काल के अंदर जो है वाणिज्य का मुख्य केंद्र रहा था वो था दोस्तों भिवानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देश की प्रथम कचहरी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हरियाणा की प्रथम कचहरी की स्थापना कहां पर हुई? स्थापना कहां पर हुई पूछा गया दोस्तों। राइट ऑप्शन है इसका हमारा बी, झज्जर के अंदर दोस्तों। झज्जर के अंदर कब हुई? 1919 के अंदर जो है हरियाणा की प्रथम कचहरी की स्थापना झज्जर के अंदर हुई थी 1919 के अंदर। हो सकता है दोस्तों सन भी पूछ ली जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, राज्य के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री जो थे वो राव वीरेंद्र सिंह थे। हो सकता है इस क्वेश्चन में से ही क्वेश्चन पूछ लिया जाए, राज्य के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? तो राव वीरेंद्र सिंह। इनकी पार्टी का नाम दोस्तों इसमें पूछा गया है। तो पार्टी की बात करें तो राइट ऑप्शन है हमारा ऑप्शन ए, हरियाणा विशाल पार्टी दोस्तों इनका नाम था। और ये दोस्तों राव तुलाराम के वंशज थे। फरवरी 1921 के अंदर दोस्तों इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और हरियाणा की प्रथम जो पुरुष विधानसभा के अध्यक्ष थे वो राव वीरेंद्र सिंह रहे थे। और दोस्तों प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री भी इनको दोस्तों माना जाता है। और दोस्तों रेवाड़ी को जो नया जिला बनाया गया था तो इनका महत्वपूर्ण उस टाइम जो है योगदान रहा था। और दोस्तों एक जो हमारा उन्नीस सौ सतासठ के अंदर जो पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था जो इन्हीं के कार्यकाल के दौरान वो लगा था। तो राव वीरेंद्र सिंह से रिलेटेड दोस्तों इसने क्वेश्चन हमारे जो है पूछे जा सकते हैं, हमें कवर होने जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बारहवीं शताब्दी में कहां पर, बारहवीं शताब्दी की दोस्तों बात की गई है, कहां पर एक तलवार निर्माण की फैक्ट्री लगाई गई थी? तलवार निर्माण की फैक्ट्री की दोस्तों बात की गई है। तो ऑप्शन राइट जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी दोस्तों, हांसी के अंदर। हांसी, हांसी के बारे में दोस्तों काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे बारहवीं सदी के अंदर जो महान हिंदू शासक थे पृथ्वीराज चौहान, उन्होंने दोस्तों हांसी के किले का निर्माण करवाया था, ठीक है। और दोस्तों ये जो तलवार निर्माण की फैक्ट्री थी ये दोस्तों इनके पुत्र थे, ठीक है। उसके बाद जो राजा अनंगपाल थे उनके पुत्र थे द्रुपद, ठीक है। उन्होंने दोस्तों इस किले में एक तलवार निर्माण की फैक्ट्री का निर्माण करवाया था। और दोस्तों इसे तलवारों का किला भी कहा जाता है। हांसी के किले का दोस्तों दूसरा नाम है तलवारों का किला। और हांसी के दोस्तों सभी को पता है पेड़े बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो क्वेश्चन दोस्तों उठाया जा सकता है। और पिछली वीडियो के अंदर हमने मार्बल चाय उद्योग किया था, ठीक है, जो उकलाना हिसार से जुड़ा हुआ था, जो एक टाइप से हांसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन था। तो यहाँ से दोस्तों ये कितने क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सोना के किले का निर्माण किसने करवाया? सोना के किले के निर्माण की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, सोना के किले की। तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी, राजा जवाहर सिंह ने सोना के किले का निर्माण करवाया था। ये दोस्तों भरतपुर के राजा थे। किसके थे? भरतपुर के राजा थे। और दोस्तों अठारहवीं शताब्दी के अंदर जो है सोना के किले का निर्माण जो है करवाया था। और सोना के अंदर दोस्तों एक शिलाकुंड है, एक शिव कुंड है, जो हमारे चर्म रोग से जुड़े हुए हैं, जो हमारी चमड़ी के रोग है वो वहाँ जो है स्नान करने से, नहाने से जो है वो हमें जो है ठीक होते हैं, ऐसा वहाँ की अवधारणा मानी जाती है। तो सोना के किले से रिलेटेड दोस्तों जो गर्म पानी के चश्मे से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हमें एक टाइप से कवर होना जरूरी है। और अठारहवीं शताब्दी के अंदर दोस्तों राजा जो जवाहर सिंह थे, ठीक है, भरतपुर के राजा थे राजा जवाहर सिंह, इनके द्वारा जो है इनका निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हरियाणा का इतिहास किसकी रचना है? हरियाणा का इतिहास किसकी रचना है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन दोस्तों ए इसमें हमारा राइट रहेगा, श्री राम शर्मा। श्री राम शर्मा के द्वारा जो है हरियाणा का इतिहास, हरियाणा के इतिहास के अलावा दोस्तों हरियाणा नवरत्न और हरियाणा तिलक, ये तीनों ही रचनाएँ जो है श्री राम शर्मा के द्वारा जो है रचित की गई है। ठीक है, तो श्री राम शर्मा की तीनों रचनाएँ ही बार बार दोस्तों क्वेश्चन में पूछी जा चुकी है, हरियाणा नवरत्न और दोस्तों हरियाणा तिलक और हरियाणा का इतिहास। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वीडियो को दोस्तों एक लाइक जरूर कर दें ताकि जो है हौसला अफजाई हमारी जो है होती रहे। नारनौल के साइन बोर्ड का दूसरा अन्य नाम है, नारनौल के साइन बोर्ड की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, उसका अन्य नाम क्या है? तो ऑप्शन बी इसमें दोस्तों राइट रहेगा हमारा, चोर गुंबद। चोर गुंबद के नाम से जान, जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों साइन बोर्ड कहा जाता है और नारनौल के अंदर स्थित है। और पुराने समय में दोस्तों यहाँ क्या होता था, चोर डाकू जो है छुप जाते थे, चोरी डकैती करके चोर डाकू यहाँ पे छुप जाते थे, तो चोर गुंबद इसको कहा जाने लगा। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जल महल से रिलेटेड बनता है। ठीक है, जिसका निर्माण जो है पंद्रह सौ इक्यानवे में शाह कुली खां जो एक टाइप से वहाँ के रियासत के नेता भी रहे थे, तो वहाँ इन्होंने इनके द्वारा जो है इनका निर्माण करवाया गया था। नारनौल के अंदर जल महल जो काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एक टाइप से, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। मिर्जा अली खां की बावड़ी से रिलेटेड क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, तो वहाँ से भी मिर्जा अली खां जो थे उन्होंने ही मिर्जा अली खां की बावड़ी का निर्माण करवाया था। ठीक है, और, और भी छोटे मोटे क्वेश्चन दोस्तों, माधोगढ़ का किला महेंद्रगढ़ से जुड़ा हुआ है, इब्राहिम खान का मकबरा दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए हम ये क्वेश्चन जो है कवर करते हैं। हिंदी रुबाइया सम्राट, रुबाइया सम्राट की दोस्तों बात की गई है हिंदी की, तो इनके संबंधित है, राइट ऑप्शन हमारा बी रहेगा, उदयभान हंस। हिंदी रुबाइयाँ रचना किससे संबंधित है? उदयभान हंस। हिंदी रुबाइयाँ किसके द्वारा रचित है? उदयभान हंस के द्वारा। तो ये क्वेश्चन हमें यहाँ से कवर करना जरूरी है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से पर्यावरण न्यायालय स्थित है। पर्यावरण न्यायालय की दोस्तों बात की गई है, पर्यावरण न्यायालय स्थित है ऐसा एक क्वेश्चन पूछा इसमें गया है। रोहतक, फरीदाबाद, जींद और पलवल जो है इसके अंदर ऑप्शन दिए गए हैं। तो ऑप्शन राइट की दोस्तों बात करें तो ऑप्शन राइट है हमारा बी, फरीदाबाद के अंदर दोस्तों। निम्न में पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थित है? फरीदाबाद के अंदर। और दोस्तों दूसरा पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थित है? दूसरा पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थित है? ठीक है, उसका कमेंट बॉक्स के अंदर जो है आपको रिप्लाई करना है। न्यायालय की दोस्तों इसमें बात की गई है, ठीक है, जहाँ पर दूरदर्शन केंद्र का उद्घाटन दोस्तों एक नवंबर दो हज़ार दो के में जो है सुषमा स्वराज के द्वारा किया गया था, उन्हीं की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। तो निम्न में से पर्यावरण न्यायालय दूसरा बताना आपको कहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, बारहवीं शताब्दी के पूर्ण भक्तों को किस नाम से जाना जाता था? बारहवीं शताब्दी से रिलेटेड दोस्तों एग्जाम में भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए बारहवीं शताब्दी से जितने जुड़े हुए क्वेश्चन बनते हैं, हरियाणा के इतिहास हो चाहे दोस्तों हमारा हड़प्पा या कोई भी सभ्यता से रिलेटेड क्वेश्चन बनता है, तो वो क्वेश्चन हमें कवर करने जरूरी है। तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, चौरंगीनाथ के द्वारा दोस्तों बारहवीं शताब्दी के अंदर पूर्ण भक्त के नाम से जो है इनको जाना जाता था, चौरंगीनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सर छोटूराम द्वारा मार्केटिंग बोर्ड की स्थापना कब की गई? इसका कमेंट बॉक्स के अंदर दोस्तों आपको रिप्लाई करना है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, सर छोटूराम द्वारा मार्केटिंग बोर्ड की स्थापना कब की गई थी और सर छोटूराम को सर की उपाधि किन किसके द्वारा दी गई थी? दो क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करने हैं, क्योंकि दोस्तों ये दोनों ही क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भिवानी और महेंद्रगढ़ किस वर्ष एनसीआर में शामिल किए गए? ये भी एक टाइप से बहुत ही शानदार क्वेश्चन बनता है। राइट ऑप्शन इसका रहेगा हमारा ऑप्शन डी, 2013 के अंदर दोस्तों भिवानी और महेंद्रगढ़ को एनसीआर के अंदर शामिल किया गया। कितने जिले दोस्तों आपको कमेंट के अंदर बताना है, कमेंट बॉक्स के अंदर कितने जिले जो है अब एनसीआर में शामिल किए जा चुके हैं, ठीक है, और हरियाणा का कितने प्रतिशत हिस्सा, प्रतिशत भी बताना है और कितने जिले शामिल किए जा चुके हैं वो भी बताना है। और ये दोस्तों एक जुलाई, एक जुलाई 2013 के अंदर पूरा पूछा जाए तो एक जुलाई 2013 के अंदर जो है भिवानी और महेंद्रगढ़ जो है एनसीआर के अंदर शामिल कर लिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राव तुलाराम का मकबरा स्थित है। राव तुलाराम के मकबरे की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, ये भी एक टाइप से बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। और राइट ऑप्शन इसकी दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन है हमारा सी, काबुल के अंदर दोस्तों। राव तुलाराम का मकबरा कहाँ पर स्थित है? काबुल के अंदर। तो दोस्तों काबुल से रिलेटेड ये क्वेश्चन ज़्यादा नहीं बनते अगर हम देखें तो। तो राव तुलाराम की अगर बात करें तो राव तुलाराम से जुड़े हुए ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। राव तुलाराम दोस्तों 9 दिसंबर 1825 के अंदर रेवाड़ी के अंदर इनका जो है जन्म स्थान हुआ था। राव तुलाराम की बात करें और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रेवाड़ी का नेतृत्व जो है इन्होंने इनके द्वारा दोस्तों किया गया था। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और तेईस सितंबर को हरियाणा में इनकी याद में दोस्तों शहीदी दिवस भी मनाया जाता है। तो शहीदी दिवस तो आपको पता है दोस्तों बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन जो है एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है। सर छोटूराम की दोस्तों हम बात कर रहे थे तो 1937 के अंदर दोस्तों, ठीक ठीक है, सर की उपाधि उनको दी गई थी और सर की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करना है। चलिए बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में अत्याधुनिक बस स्टैंड कितने हैं? अत्याधुनिक बस स्टैंड की दोस्तों इसमें बात की गई है। तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, सौ बस स्टैंड जो है दोस्तों वो अत्याधुनिक है, ठीक है। तो बस स्टैंड से रिलेटेड भी हो सकता है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो यहाँ से हमें कवर करना जरूरी है। सड़कों की लंबाई से रिलेटेड जैसे, जैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इक्यासी सैंतीस किलोमीटर की जो लगभग लंबाई है। राज्य में कुल बस डिपो से रिलेटेड क्वेश्चन चौबीस जो है वहाँ से भी क्वेश्चन उठाया जा सकता है। और हरियाणा का सबसे पहला बस डिपो अम्बाड़ा सात सितंबर उन्नीस सौ पचास के अंदर स्थापना की गई, वहाँ से क्वेश्चन उठाया जा सकता है। और दोस्तों हरियाणा का सबसे बड़ा बस स्टैंड झज्जर के अंदर, वो भी क्वेश्चन हो सकता है पूछ लिया जाए। तो हमें ये छोटे छोटे क्वेश्चन दोस्तों जो है कवर होने जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के भीष्म पितामह के रूप में जाना जाता है। भीष्म पितामह की दोस्तों बात की गई है, किन्हें जो है भीष्म पितामह के रूप में जो है इनको जाना जाता है, किन की बात की गई है, ये क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, चौधरी देवीलाल को दोस्तों भीष्म पितामह, भीष्म पितामह के नाम से इनका अन्य नाम है। इनको दोस्तों किसानों के मसीहा, जैसे सर छोटूराम से भी जुड़ा हुआ किसानों से मसीहा क्वेश्चन पूछा जाता है, और चौधरी देवीलाल से रिलेटेड भी अगर वो ऑप्शन ना दिया हो तो चौधरी देवीलाल आप वहां पे क्लिक करके आ सकते हो। तो राजनीति के भीष्म पितामह भी ताऊ, हरियाणा के ताऊ, जननायक और हरियाणा के जन्मदाता दोस्तों किंग मेकर शेर हरियाणा, इस प्रकार की उपाधियां जो है चौधरी देवीलाल को दी गई है। चौटाला गांव सिरसा की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों जो है काफ़ी हमें कवर करना जरूरी है। और स्वतंत्रता आंदोलन में दोस्तों चौदह साल की आयु में जो है इन्हें बोर्स्टन जेल लाहौर में भी बंद कर दिया गया था, ठीक है। तो वहाँ से भी क्वेश्चन उठाया जा सकता है। यानी दोस्तों हरियाणा के अगर हम इतिहास की बात करें तो बहुत बड़ा योगदान इनका माना जाता है, तो हमें ये क्वेश्चन कवर करने जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एक ईंट एक रुपया के नारे पे बसा शहर है। एक ईंट और एक नारे के ऊपर जो है बसा शहर है, तो राइट ऑप्शन इसका बी रहेगा, ईंट दोस्तों, ठीक है, जिसका नाम जो है अग्रोहा का नाम वहाँ पे छपा मिला था, तो वो क्वेश्चन हम कई बार कवर कर चुके हैं। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका हमारा रहेगा बी, अग्रोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का पहला सैनिटरी पेड खाना, पेड खाने की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। सैनिटरी उद्योग बहादुरगढ़ से रिलेटेड दोस्तों हम क्वेश्चन कई बार कर चुके हैं, ठीक है। तो सैनिटरी का पहला पेड कारखाना की बात करें, पहले पेड कारखाने की, तो राइट ऑप्शन बी रहेगा फतेहाबाद के अंदर। अब यहाँ पे दोस्तों कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये दोस्तों नए क्वेश्चन हमें जो है अपडेट रहने जरूरी है, ठीक है। तो अगर बहादुरगढ़ सैनिटरी उद्योग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो दोस्तों हमारा बहादुरगढ़ से रिलेटेड हो जाता है। और दोस्तों हरियाणा का पहला सैनिटरी पेड कारखाना की बात की जाए तो वो हमारा फतेहाबाद हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ड्रॉप सिंचाई योजना के जनक के रूप में किन्हें जाना जाता है? ड्रॉप सिंचाई जनक के रूप में किन्हें जाना जाता है, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, चौधरी बंसीलाल को जो है ड्रॉप सिंचाई के के रूप में जाना जाता है। और हरियाणा के दोस्तों तीन बार ये मुख्यमंत्री रहे। इन्हें भी दोस्तों लौह पुरुष, हरियाणा के विकास पुरुष, हरियाणा के शिल्पी, आधुनिक हरियाणा के निर्माता, हरियाणा के शेरशाह सूरी बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको इन महान हस्ती को जो है जाना जाता है। और दोस्तों बहुत सारे और भी इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन बनते हैं जो बार बार जो है एग्जाम के अंदर पूछे भी जाते हैं। इन दोस्तों राज्य के जो हमारे नहरों के निर्माता के रूप में भी दोस्तों जाना जाता है। और नहरों से रिलेटेड दोस्तों एक क्वेश्चन हमारा फिरोज शाह तुगलक से भी जुड़ा हुआ पूछा जाता है। दोनों के दोनों क्वेश्चन नहरों से जुड़े हुए, ठीक है। इनका नाम भी बंसीलाल का भी, चौधरी बंसीलाल का भी नाम लिया जाता है और उनका भी दोस्तों नाम लिया जाता है। तो दोस्तों दोनों ही दोनों क्वेश्चन हमें ड्रॉप सिंचाई योजना से जुड़ा हुआ भी और दोस्तों नहरों के निर्माता के रूप में भी इनको जाना जाता है। फिरोज तुगलक को भी दोस्तों, ठीक है, नहरों के निर्माता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कौन से काल के दौरान हमें लिखित साक्ष्य मिला जिसे पढ़ा भी गया? दोस्तों हमारी वीडियो को आप क्यों लाइक करें, क्यों देखें, क्योंकि दोस्तों यहाँ बहुत सारे अनटच क्वेश्चन आपको नए मिलेंगे, ठीक है, इसलिए आप हमारी वीडियो जरूर देखें और दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और जितना हो सके शेयर भी करें। राइट ऑप्शन इसका हमारा बी रहेगा, ऐतिहासिक काल के अंदर दोस्तों, ठीक है, हमें लिखित साक्ष्य मिले जिसे पढ़ा भी जा सकता है। लेकिन ऐसे बहुत सारे साक्ष्य दोस्तों हमें मिले हैं जिन्हें पढ़ा नहीं गया आज तक और, और मतलब पढ़ा नहीं जा सका। लेकिन ऐतिहासिक काल की हम बात करें तो उसके अंदर लिखित साक्ष्य ऐसा मिला है जिसको जो है पढ़ा भी गया है और लिखित साक्ष्य ये मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से रेलवे लाइन नहीं है। रेलवे लाइन की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, रेलवे लाइन, तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, ब्रॉड गेज। दोस्तों ब्रॉड गेज नाम से कोई भी रेलवे लाइन नहीं है। तो बाकी जो मीटर गेज है और हमारी ब्रॉड गेज है, नैरो गेज है, ये दोस्तों हमारी रेलवे लाइनें हैं, लेकिन ब्रॉड गेज जो है वो नहीं है। तो दोस्तों नैरो गेज की लंबाई जो चौड़ाई है वो पूछी जा सकती है, तो वो है दोस्तों zero point six one zero metre. Metre भी जरूर देखें दोस्तों पीछे zero point six one zero. और दोस्तों मीटर गेज की बात करें, अगर मीटर गेज की बात करें तो one point zero zero metre, one point zero zero metre. तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा सकता है। और ब्रॉड गेज की बात करें दोस्तों, ब्रॉड गेज की तो one point six seven six, one point six six है दोस्तों, ये जीरो नहीं है, सिक्स सेवन सिक्स। तो दोस्तों इनकी चौड़ाई भी हो सकता है पूछी जा सकती है। तो ये क्वेश्चन भी हमें कवर करना जरूरी है। और हरियाणा में सबसे पहले मेट्रो गुरुग्राम दोस्तों 21 जनवरी 2010 से रिलेटेड चली थी, वो भी क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागर का शेर के नाम से जाना जाता है। बागर के शेर के नाम से किसे जाना जाता है, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया। तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, चौधरी वीरेंद्र सिंह को बागर के शेर के नाम से भी जाना जाता है। और आज का दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहले पहला लाइव मनोरंजन स्थल प्रदेश में स्थित है। लाइव मनोरंजन स्थल की बात बात की गई दोस्तों, राइट ऑप्शन हमारा बी रहे, ए रहेगा गुरुग्राम के अंदर। राइट ऑप्शन ए रहेगा गुरुग्राम के अंदर। और गुरुग्राम के अंदर क्या है दोस्तों, किंगडम ऑफ ड्रीम्स, जिसको भारत का पहला लाइव मनोरंजन स्थल, मनोरंजन सिटी के रूप में दोस्तों यहाँ पे आप मैच कर सकते हो, मनोरंजन सिटी के रूप में गुरुग्राम को जाना जाता है। और मनोरंजन स्थल जो है वो भारत का पहला लाइव मनोरंजन स्थल हमारा गुरुग्राम के अंदर किंगडम ऑफ ड्रीम्स स्थित है।
और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन रहेगा, अत्यधिक समृद्ध भूमि हरियाणा का अर्थ है। अत्यधिक अत्यंत अत्यंत अधिक समृद्ध भूमि हरियाणा का अर्थ है दोस्तों। राइट ऑप्शन इसका हमारा बी रहेगा, बहुधान्य क्या है। बहुधान्य को दोस्तों तोड़कर अगर इसका मतलब निकाला जाए तो अत्यंत अधिक समृद्ध भूमि निकलता है। तो क्वेश्चन दोस्तों एसएससी के अंदर कैसे भी पूछे पूछे जा सकते हैं। तो अत्यंत अधिक समृद्ध भूमि का अर्थ है बहुधान्य है। तो राइट ऑप्शन इसका हमारा बी रहेगा। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे कुछ twenty five most important untouched type question. Video को एक लाइक जरूर कर दें और फ्रेंड सर्कल में शेयर भी करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।